Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, we Vodafone Idea की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं और पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, मिलियंस में नंबर है। इनकम 10,698 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10,750.8 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 10,658.6 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है 18,439 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18,669.8 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 18,648.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस भी डिक्रीज किया है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस भी डिक्रीज किया है। इनकम के अकॉर्डिंग देखिएगा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 7,741 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 7,919 करोड़ का लॉस है और दिसंबर 22 क्वार्टर में 7,989.9 करोड़ का लॉसेस है। Losses quarter on quarter year on year में रिकवर करती हुई नजर आ रही है। एक्सेप्शनल आइटम्स में 755 करोड़ का गेन भी हुआ है। ये कहाँ पे हुआ मैं आपको आगे बताऊंगा, जिसके कारण लॉसेस इस बार रिकवर हुआ 6,986.7 करोड़ पर लॉस देखने को मिल रहा है। नेट लॉस की बात करें 6,985.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 8,737.9 करोड़ का लॉस है और दिसंबर 22 क्वार्टर में 7,990 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year में रिकवर किया है। EPS minus one point four four rupees का quarter on quarter year on year दोनों में रिकवर किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है। एक्सेप्शनल आइटम्स में कंपनी को जो हुआ है यहाँ पे गेन जो हुआ था 755 करोड़ का, ये हुआ था telecom dispute settlement and appellate tribunal जो कि रूलिंग के अकॉर्डिंग डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस के द्वारा एक्सेप्ट किया गया और यही चीज़ जो है एक्सेप्शनल आइटम्स में इसको ऐड किया गया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। इनकम है 10,605 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10,671.5 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 10,576 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 18,351 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18,577 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 18,530 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंसेस बहुत कम हुए, इसके कारण लॉसेस रिकवर किया है। और इस बार कंपनी को टैक्स वगैरह पे नहीं करना पड़ा, बल्कि पिछले क्वार्टर में 822 करोड़ का टैक्स पे करना पड़ा था। इस बार पे नहीं करने के कारण प्रॉफिट में इंप्रूव हुआ, जो कि 6,990 करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 8,727.8 करोड़ का लॉस है और दिसंबर 22 क्वार्टर में सिक्सटी सेवेंटी नाइन हंड्रेड फिफ्टी फोर करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में लॉसेस रिकवर किया है। EPS minus one point four four rupees का quarter on quarter year on year में रिकवर करती हुई नजर आ रही है। तो गाइज कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। बस क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में थोड़ी डाउन हुआ था, लेकिन एक्सपेंसेस बहुत कम हुआ, प्लस एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन होने के कारण लॉसेस रिकवर किया है। इसलिए गाइज कंपनी कह सकते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.